डोडा के लाल द्रमन इलाके में कल शाम सुरक्षा बलो और आतंकियों के बीच मुठमेड होती है घात लगाकर आतंकी जो है वो जंगलों में बैटे हुए थे आपको बता दे कि कठुआ और डोडा में लगातार एक के बाद एक हमले के बाद आतंकी जो है अपनी जगए बदल रहे है और बार बार अपनी प्रेजन्स भी दिखा रहे हैं वो डोडा के घरे जंगलों और में आपको दिखाने की कोशिश करने हैं इस ममें हम ग्राम 2 पे हैं और ग्राम 2 में आपको बता दे के यह जो ốngे बने जो घर हैं क्यूंकि इस समय इन ढोक में कच्छे मिटी के बने घर हैं इस इलाके में जिनके घर हैं वो लोग कश्मीर में होते हैं गर्मी के बोसों में अक्सर वो अपने जानवर हैं उनको लेके कश्मीर चले जाते हैं खाली गरों का जो है वो सहारा लेते हैं आतंकी और ऐसे कच्छे मि यहां से दिखाने की कोशिश करो कि किस तरीके से यहां पर बीच सड़क में सुरक्षा बलों ने अपनी गाड़ी से यह रास्ता बंद कर दिया है और यहां से आगे जाने की अनुमती नहीं है क्योंकि इलाके बे लगातार जो है वो गोली बारी चल रही है देर रात से ही इस तरीके से ये घने जंगल है और ये टॉप बिल्कुल हम टॉप पे हैं और ये इतनी यूची पहाड़ी है कि यही पहाड़ियां उधंपूर और यही पहाड़ियां कठुवा के साथ मिलती है इनका टॉप एक ही है और लगातार आतंकी जो है वो अलग-अलग गृपों में है और अलग-अलग गृप्स में रहके वो आपस में संपर्क में भी है ये भी कहा जा रहा है जमू कश्मीर के जिला डोडा के कोटी सजान लाल द्रमन में एक बार फिर मिल्टेंट और कोटी फोर्सिस के बीच कल देर रात इनकांटर शुरू हुआ था फिलाल इस इनकांट मैं इसके बैक साइड में इनकांटर कल रात तकरीबन आड़ बजे हुआ था जब सिकूर्टी फोर्सिस को मिल्टेंटू की छुपने की इनफर्मेशन मिली थी और उस एरिया को पूरी तरह से कार्डन किया गया था फिलाल मैं आपको बता दूँ कि यहां से आगे मीडिया क को इजाज़त नहीं दी जा रही है इस इनकांटर को कावर करने के लिए लेकिन न्यूज एटीन की टीम बिल्कुल ग्रांट जिरो पर है और इस इनकांटर के अगर हम बात करेंगे जो अभी तक सामने आया है कल देर रात यह इनकांटर जारी रहा लेकिन फिलाल अभी तक जो इनफर्मिशन आई है अभी तक दोनु तरफ से फाईरिंग जो है वो रुकुई हुई और इस एरिया को पूरी तरह से जो लाल दरमान गादी, कोटी का जो जंगल का एरिया है यानि फारेस्ट का एरिया है इसे पूरी तरह से गार्डन में लिया गया और स्कुरटी फो झाल